जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी यह किसी एंशुरिंस कंपणी की टैग लाइन आज के दौर में ज्यादा हो गई है लोगों का इसने जिंदगी के दौरान और उसके बाद भी हो और उतनी ही शिद्धत, उतना ही प्रगाड हो यह कम होता है ज्यादा तरब लोग materialistic चीज़ों को तर्जीह देते हैं उनके लिए दुनियावी चीज़ें ज्यादा एहम हो गई हैं और रिष्टे, अपनापन, किसी की तरफ शद्धा, जुकाओ और वो जब सामने हो तो भी, और जब सामने ना हो तो भी उस रिष्टे को वैसे ही जीने का भाव, ये धीरे-धीरे कम होता देखा गया है इसके हरास की क्या वजह हैं, ये एक दूसरा विशय हो सकता है जिसमें हम किसी और दिन बातें विशेश करेंगे लेकिन आज बातें विशेश में मैं आपसे एक बहुत मार्मिक कहानी कहानी इसलिए नहीं क्योंकि वो सच्ची घटना है और कहानी इसलिए कि अब ये सब कहानियों में भी नहीं मिलता एक लड़की जो कैनेडा जाती है उसको अपने ही राज्य का गुजरात का भरूच का रहने वाला एक लड़का मिलता है वहाँ और दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठते हैं करीब चार साल तक वो एक दूसरे की महबत में गिरफतार रहकर ये फैसला लेते हैं कि वो अब इसे रिष्टे का नाम देंगे शादी करेंगे और उन्होंने शादी की और अभी इसको 6-8 महीने ही बीते थे कि लड़के के घर से गुजरात में जहां उसका घर है खबर आई कि पिता बीमार है और पिता को हार्ट का भी प्रब्लम है कोविट भी हो गया है लड़के ने फैसला किया कि वो कैनड़ा से यहां आकर अपने पिता की देखभाल करेगा वो आया उसने देखभाल भी की पिता स्वस्थ होने की तरफ भी बढ़ चले लेकिन खुद वो लड़का कोविट की चपेट में आ गया मार्च में वो हिंदुस्तान आता है 2021 और मे में वो खतरनाक तरीके से बीमार हो जाता है और अब छाबर यह आती है कि उसको फिफवडों ने काम करना बंद कर दिया था तो एक टेक्नॉलीजी होती है जिसमें एक्सिट्रा कारकोरियल मेंब्रेन के जरिये उक्सिजेशन की कोशिश की जाती है जिसे एक्पो मशीन कहते हैं इस एक्मो मशीन से गुजार कर उसके जो हमारे फेफणों से गुजर कर हमारा जो लहू है जो रक्त है उसमें जो आक्सीजन सोखी जाती है वो एक्स्ट्रा कार्पोरियल मेंब्रेन के जरिए वही काम लिया जाता है मल्टी औरगन फेलियोर वाली जब नौबत आ गई और अस्पताल को ये लगा कि अब नहीं बचा पाएंगे तो अस्पताल के डॉक्टर्स ने प्रबंधन ने परिजनों को बुला कर ये बताया कि अब हमारे हाथ से बाहर की बात है और अब हो सकता है कि इनकी सांस बमुश्क का अंभामा बाब का था उस लड़के के सिर्फ 32 साल की अवर में हो रहा है उस लड़के के साहत देखेजगा और यहां वो महिला है अक्सार देखने को मिलता है कि और यह वैसे समाज-सुदार के लिए उठाया जब फैसला किया गया कि कम उम्र में जो महिलाएं अपने पती को खो देंगी, विद्वा हो जाएंगी, उनकी जिंदगी फिर से बहाल हो सके, पट्री पर आ सके, इसलिए अगर वो पुनर विवाह के बारे में भी सोचें तो ये किया जा सकता है, लेकिन अमोमन ये देखा जा मोह पाश वो नहीं चाहते, और या फिर ये होता है कि वो सोचते हैं ठीक है, अभी तक ये थे साथ में, आप कोई दूसरे होंगे, और वो जिंदगी की दौड में आगे बढ़ जाते हैं, और ये मजबूरी भी होती है, लेकिन यहां उस महिला ने मिसाल काइम की, अब उसक के सामने दो चैलेंजिस थे, एक तो अपने पती को जाते हुए देख रही थी और वो चाहती थी कि उसके पती की कोई निशानी हमेशा के लिए तो उसके साथ रहे और जाहिर है, वो संतान ही हो सकती थी, लेकिन मुश्किल ये थी कि पती बीमार है, कंसेप्शन हो नहीं सकत संतान ऐसे उसे हासिल हो नहीं सकती, अपने पती से तो वो क्या करें, उसने डॉक्टर्स के सामने ये अपनी विंती रखी कि क्या कोई ऐसा तरीका मुम्किन है कि मैं, तो उन्होंने कहा कि देखिए जो तरीका मुम्किन है उसमें आपके पती का कंसेंट चाहिए, क्योंकि इसमें जो सेल्स हमको चाहिए होंगी, स्पाम सेल्स, वो आपके पती के कंसेंट के जरीए ही हम उनके शरीर से बाहर ला सकते हैं, और फिर इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के जरीए या दूसरे तरीकों से ये देखा जा सकता है कि क्या किया जाए, लेकिन आप क्योंकि व कोई पत्मी और उसको ये लगा कि अब उसके सामने कोई रास्ता नहीं है, लेकिन उसको तभी कुछ लोगों ने सुझाया और उसको लगा कि ये करना चाहिए, उसने कोर्ट का दर्वाजा खट खटाया, और आखिरकार कोर्ट ने सिर्फ 15 मिनट के अंदर ये फैसला किया कि इस महिला का प्रेम जो है, वो अपने आप में एक प्रतिमान है, एक एक एपिटोम है, रिष्टे का, इससे बड़ी चाहत किसी इस तरीकी क्या हो सकती है, खासतोर से उस दौर में जब वो विदा कर रही हो अपने पती को इस दुनिया से, कि उसकी कोई निशानी हमेशा के लिए जीवित तोर पर उसके साथ हो, और अगर ये किसी भी तरीके से मुम्किन है, तो उसे ये साकार करना है, और इसके लिए विंटी कर रही है, तो आखिरकार एक तरीका होता है जुटिशल प्रॉसेस में, जिसमें पूरा फैसला न देकर, अंतरिम फैसला दिया जाता है ताकि अगर कुछ तुरंत किये जा सकने, अरजनसी वाली कोई स्थितिय है, तो उसको किया जा सके, और कोर्ट ने ये कहा, कि अभी हम आपको यहाँ पर जो फैसला दे रहे हैं, उसमें आप उनके शरीर से स्पर्म सेल हासिल कर सकते हैं, और ये एक एर्टी नाम की असिस्ट सकताल गई वो लेड़ी और वहाँ जाकर उसने प्रारतना की डॉक्टर से कि अब देर ना किया जाए, स्पर्म को कलेक्ट करके और उसको प्रिजर्व कर लिया गया है, वडोद्रा के स्पताल में, अब तेईस तारीख को ये फैसला आने वाला है, कि आगे क्या किया जाना ह हैं, फर्टिलाइजेशन के संदर में आगे, क्या प्रोसेस अपनाई जाएगी इस बारे में तै आगे किया जाना है, लेकिन इसमें दो तीन चीज़ें आप देखिए, जिंदगी को लेकर जीवट बने रहना, अंदर उमीद की एक लोज जगाए रखना, पती के साथ प्रे प्रेमोशन का कैसा ज्वारभाटा होगा, भावनाओं का कैसा उतार चड़ाओ होगा, ये सिर्फ जो इस कहानी के सजीव किरदार हैं, सिर्फ वो महसूस कर सकते हैं, हम और आप उस बारे में सिर्फ बात कर सकते हैं, लेकिन देखिए, दो चीज़ें कि प्रेम की होती है, वहाँ राह होती है, हलाकि जो इस दुनिया से जा रहा है, तमाम कोशिशों के बावजूद जा रहा है, उस बारे में एक हत्व के बाहर वो पत्नी लाचार है, वहाँ जो काम कर रहे हैं, लोग्ध हैं, डॉक्टर्स हैं, प्रबंधन हैं, वो लाचार हैं, परिजन कहानी यही थी आज की बातें विशेश दिव्या मेरी सहयोगी डिजिटल की और मदन मेरे सहयोगी कैमरे के पीछे जो ये बाचीत आप तक पहुंचा रहे हैं इन दोनों के साथ विदा लेता हूं नमस्ते